Told him that, you know, he can, um, when he's three or four years old, he can run after girls and he can smoke as much as he wants.
You teach him all the rotten things, I guess.
He can do drugs, he can have sex, he can.
नमस्कार, आशा करता हूं कि आप लोग ठीक हो। बड़ी खबर सामने आ रही है, आर्यन खान को एनसीबी ने अरेस्ट कर लिया है। आर्यन खान गिरफ्तार हो चुके हैं और 24 घंटे तक आर्यन खान एनसीबी की कस्टडी में रहने वाले हैं। और आर्यन खान से जो जो चीजें बरामद हुई है वो सुनने के बाद आप पूरी तरीके से शॉक्ड हो जाओगे। तो इस वीडियो को पूरा देखना एंड तक, वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है। अम्मी जान कहती थी कोई धंधा छोटा नहीं होता और धंधे से बड़ा कोई धर्म नहीं होता। <laughs> बिल्कुल सही, ये डायलॉग आपने सुना होगा, शाहरुख खान की मूवी का है। तो अब्बा जान के इस डायलॉग को सीरियसली लेते हुए आर्यन खान के पास से 22 एमडीएमए की गोलियां मिली है, 13 ग्राम कोकेन बरामद हुआ है, 21 ग्राम चरस और 5 ग्राम एमडी बरामद हुई है। इसी के साथ साथ एक लाख तैंतीस हजार रुपए कैश मिला है। आर्यन खान को जब गिरफ्तार किया गया था क्रूज शिप से एनसीबी द्वारा, तब एक बात छुपाई गई थी हमसे, ये बोला गया था एक बॉलीवुड के स्टार का बेटा गिरफ्तार हुआ है। तब कहीं ना कहीं मेरे दिमाग में ये हिंट गया था कहीं ये आर्यन खान तो नहीं, और मेरा ये शक सही हुआ और ये आर्यन खान ही निकला। इस नाम को छुपाने की बहुत कोशिश करी गई, भरसक प्रयास करे गए, लेकिन जो चीफ है एनसीबी के, उनका बयान सामने आया है कि आरोपी कितना भी बड़ा क्यों ना हो, कार्रवाई सख्त से सख्त करी जाएगी। इसके बाद ही आर्यन खान के नाम का खुलासा हुआ। इसी के साथ साथ आर्यन खान के दोस्त अरबाज मर्चेंट को भी गिरफ्तार कर लिया गया है और मुनमुन धमेचा को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। आपको बता दूं कि आर्यन खान का केस इंडिया के one of the most expensive lawyer Satish Maneshinde लड़ रहे हैं। ये नाम आपने कहीं सुना है, आपको सुना सुना लग रहा होगा। जी हाँ, सतीश मानशिंदे ने ही रिया चक्रवर्ती का केस भी लड़ा था। सतीश मानशिंदे ने सलमान खान और संजय दत्त का केस भी लड़ा है। तो भैया शाहरुख खान ने पूरा का पूरा जोर लगा दिया कि कैसे भी करके मुझे अपने बेटे को इस चीज से निकालना है। एनसीबी ने 5 अक्टूबर तक की कस्टडी मांगी थी, किला कोर्ट में पूरी कार्रवाई हुई थी। इसके बाद सतीश मानशिंदे ने अपनी बात सामने रखी। उन्होंने बोला कि 2 दिन की कस्टडी बहुत ज्यादा है, ज्यादा से ज्यादा 1 दिन की कस्टडी यानी कि 24 घंटे की कस्टडी ही दी जाए मेरे क्लाइंट आर्यन खान को। इसके बाद बहुत सारी कहा सुनी हुई। सतीश मानशिंदे ने यह बोला कि भैया मेरा क्लाइंट बिल्कुल बेकसूर है, उसको ड्रग्स का नाम भी नहीं पता, उसको ड्रग्स की स्पेलिंग भी नहीं पता, बिल्कुल बेकसूर है वो, उसने कुछ भी नहीं किया है, उसे छोड़ दीजिए। लेकिन जब एनसीबी ने यह हवाला दिया कि भैया हमारे पास सबूत है, ये जो कोकेन, एमडीएमए, चरस, गांजा मिला है, ये कहां से आया? ये भैया इसके पास से तो आया। इसके बाद जज ने ये फैसला लिया कि 24 घंटे के लिए आर्यन खान एनसीबी की कस्टडी में रहेंगे। आपको बता दूं कि आर्यन खान ने कबूला है कि उन्होंने ड्रग्स कंज्यूम किया था, लेकिन प्रिजर्व नहीं किया था, अपने पास नहीं रखा था, उनके पास ड्रग्स का कोई भी पोजेशन नहीं था, उन्होंने सिर्फ कंज्यूम किया था। बहरहाल जो उसके दोस्त है अरबाज मर्चेंट और मुनमुन धमेचा, उनके ऊपर ड्रग्स पोजेशन यानी कि रखने का आरोप लगाया। आपको बता दूं लॉस के अनुसार अगर आप ड्रग्स कंज्यूम करते हो तो उसकी सजा कम है, वो एक बेलेबल ऑफेंस है और ज्यादातर इंसान उसमें छूट जाता है। आफ्टर ऑल शाहरुख खान का लड़का है भाई, किसी रमेश या सुरेश का लड़का तो है नहीं। अगर किसी रमेश या सुरेश का लड़का होता तो जेल में चक्की पीस रहा होता, साल डेढ़ साल लग जाते उसको निकलवाने में। लेकिन शाहरुख खान का लड़का है तो 24 घंटे के अंदर अंदर, मैं बता रहा हूं आपको, 24 घंटे के बाद आर्यन खान रिहा हो जाएगा। ये मैं आपको लिख के दे रहा हूं इस वीडियो के माध्यम से। इस वीडियो को आप सेव करके रख लो, मेरी जबान है, ठीक है। कुछ लोगों की शिकायतें आ रही थी कि उनके पास वीडियो नहीं पहुंच पा रहा है, उनके पास वीडियो को नोटिफिकेशन नहीं आ पा रहा है। तो आप लोगों से मेरा अनुरोध है, रिक्वेस्ट है कि एक बार चेक कर लीजिए कि आपने चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है कि नहीं कर रखा। अगर नहीं करा तो आप कर सकते हैं और आप नोटिफिकेशन बेल को दबाना ना भूले। अगर आप नोटिफिकेशन बेल दबाएंगे तो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा जब भी मेरी कोई वीडियो चैनल पर डलेगी। धन्यवाद। और अगर कोई शख्स ड्रग्स को पोजेस करता है, अपने पास रखता है, तो उसकी सजा ज्यादा है और वो एक नॉन बेलेबल ऑफेंस है। उस केस में बेल होना मुश्किल है, बेल नहीं होती है। तो ये फर्क है पोजेशन में और कंजप्शन में। एनसीबी ने जिस तरीके से रेड मारी थी, मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि एनसीबी एक क्रूज में गई, बिल्कुल कैजुअल होके गई थी, किसी को भी पार्टी में उस क्रूज में भनक तक नहीं लगी कि एनसीबी के ऑफिसर्स हमारे बीच मौजूद है, क्योंकि वो बिल्कुल कैजुअल बन के गए थे। और जैसे ही पार्टी स्टार्ट हुई वैसे ही एनसीबी की टीम एक्शन में आई और तुरंत सर्च ऑपरेशन जारी किया और सबको धर दबोचा। उसी में निकला ये Aryan Khan, Bollywood mega star, so called mega star Shahrukh Khan का सुपुत्र आर्यन खान। अब बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि सलमान खान देर रात पहुंचे शाहरुख खान से मिलने उनके घर मन्नत में। अब क्या डिस्कशन हो रही होगी वो आप समझ ही सकते हो कि कैसे जल्द से जल्द आर्यन खान को जेल से निकाला जाए, इसकी भरसक प्रयास हो रहा है। और 24 घंटे के बाद आर्यन खान निकल जाएगा और ये तक प्रूव हो जाएगा कुछ दिनों में कि आर्यन खान तो 2 अक्टूबर को क्रूज पे था ही नहीं, आर्यन खान तो विजय और उसकी फैमिली के साथ सत्संग देखने गया था, उसके बाद उन्होंने पाव भाजी खाई थी। तो भाई ये जो कानून है ना, गरीब आदमियों के लिए अलग होता है और अमीर और पावरफुल आदमियों के लिए अलग होता है। ये बात कड़वी है मगर सत्य है। अगर आप इस बात से अग्री करते हो तो वीडियो को लाइक करना और इस वीडियो को शेयर करना। अभी हाल ही में मैंने एक इंटरव्यू देखा शाहरुख खान का, जिसको देखने के बाद आप सबके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी, क्योंकि जो बातें शाहरुख खान ने बोली है उस इंटरव्यू में, वो मतलब आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि ये बात बोली जा सकती है। ये इंटरव्यू है 1997 का, जिसमें शाहरुख खान और उनकी धर्मपत्नी गौरी खान एक इंटरव्यू में गए थे सिमी ग्रेवाल के टॉक शो में। जब सिमी ग्रेवाल ने पूछा आर्यन खान के बारे में, तो शाहरुख खान ने जो बोला, चलिए सुनते हैं शाहरुख खान की जुबानी।
Told him that, you know, he can, um, when he's three or four years old, he can run after girls.
You teach him all the rotten things, I guess.
And he can smoke as much as he wants. He can do drugs, he can have sex, he can do womanize, he can, you know, it's, yeah, because, you know, it's nicer to start early and, mm.
When he's three? When he's two, I think two months, <laughs> not three.
you know, he should enjoy everything. He should, he should have fun. He should do everything I've not done.
तो देखा आपने, सुना आपने, शाहरुख खान ने यह बोला कि वो चाहते हैं कि आर्यन खान लड़कियों का पीछा करे, लड़कियों को चेस करे, बेसिकली लड़कीबाजी करे। वो चाहते हैं कि उनका बेटा आर्यन खान ड्रग्स करे, एस ई एक्स करे, जो वो खुद नहीं कर पाए, जो वो चीजें अपनी लाइफ में नहीं कर पाए स्ट्रगल के वजह से या किसी भी वजह से, वो चाहते हैं कि वो पूरी अय्याशी उनका बेटा आर्यन खान करे। और अब्बा जान की बात बेटा कैसे टाल सकता है, तो बेटे ने वही किया जो अब आप देख रहे हो टीवी में मेरे वीडियो के थ्रू कि वो ड्रग्स लेता हुआ पकड़ा गया। इस पावन अवसर पर मुझे कुछ बातें याद आ रही है श्रीमती जया बच्चन जी की, आइए सुनते हैं उनकी बात।
Tarnish the image of the entire industry.
Right.
I was really embarrassed and ashamed that yesterday one of our members in the Lok Sabha spoke, who is from the industry, against, I'm not taking a name, against the film industry. It's a shame. जिस थाली में खाते हैं उसमें छेद।
Thank you, ma.
तो सुना आपने, आदरणीय जया बच्चन जी का यह कहना है कि क्यों बॉलीवुड के ऊपर सवाल उठाए जाते हैं, क्यों बॉलीवुड को निशाना बनाया जाता है। कुछ लोग हैं बॉलीवुड के जो जिस थाली में खाते हैं उसी थाली में छेद कर देते हैं। तो जया बच्चन जी, मेरा आपसे ये कहना है कि जो, जो थाली है बॉलीवुड की ना, ये काफी ज्यादा मैली हो गई है। यहाँ पे कोकेन पड़ा है, यहाँ पे हशीश पड़ा है, यहाँ पे एमडीएमए पड़ा है, यहाँ पे एमडी पड़ा है और यहाँ पे गांजा पड़ा है। तो इस गंदी थाली को फेंक देना चाहिए, क्योंकि इस थाली को देखकर जो हमारा यूथ है वो काफी ज्यादा मैनिपुलेट हो रहा है, काफी ज्यादा बर्बाद हो रहा है। इंडिया इकलौती ऐसी कंट्री है पूरे वर्ल्ड में जहां सबसे ज्यादा यूथ पॉपुलेशन है, और आज का यूथ जब इन एक्टरों को, इन एंटरटेनर्स को देखेगा, बोलेगा कि मुझे ऐसा बनना है, मुझे ऐसा बनना है, तो वो कैसा बन सकता है आप सोच सकते हो। तो जो ये बातें हैं कि भैया हमें बदनाम किया जा रहा है, हमारी जो इंडस्ट्री को है टारगेट किया जा रहा है, हम टारगेट नहीं कर रहे हैं, जो कारनामे करे हैं वो अब सामने आ रहे हैं, और सामने क्यों आ रहे हैं उसका रीजन भी आप जानते हैं। जब तक इंसाफ नहीं मिलेगा ना, तब तक आत्मा को शांति नहीं मिलेगी, और जब तक आत्मा को शांति नहीं मिलेगी ना, तब तक ये सारे चेहरे जो है सामने आएंगे और पूरा का पूरा सर्वनाश निश्चित है, निश्चित है सर्वनाश। वैसे शाहरुख खान को मैंने एक ऐड करते देखा है गायजूस लर्निंग ऐप का, लेकिन वो खुद के बेटे को कुछ सिखा नहीं पाए कि क्या सही है क्या गलत है, किस चीज को कंज्यूम करना है किस चीज को नहीं करना। पता नहीं कैसे, बस एक बात बोलनी आती है, बोलो जुबा केसरी दाने दाने में केसर कदम। तो वीडियो में बस इतना ही। अगर आप मेरी बात से एग्री करते हैं तो इस वीडियो को शेयर कीजिए, लोगों तक इस वीडियो को पहुंचाइए, ताकि लोग भी जाने कि आखिर जिस लोगों को आप स्टार मानते हो, जो बोलते हो आपकी ये स्टार है, ये फलाना है, ढिकाना है, भाई साहब इनकी सच्चाई आप तक पहुंचना बहुत जरूरी है। हम अपने यूथ को बर्बाद होते हुए नहीं देख सकते।
वीडियो को शेयर करना, अपनी जो राय है प्लीज comment बॉक्स में जरूर बताएं कि आपको क्या लगता है कि क्या हो रहा है, क्या होना चाहिए। हर एक का ओपिनियन मैटर करता है। पल पल की अपडेट्स आपको मिलती रहेगी। तब तक के लिए धन्यवाद।